Friends, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं फिर से एक hair oiling की वीडियो लेके आई हूँ। ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है।
रिक्वेस्ट ये थी कि मेरे हस्बैंड मेरे बालों में ऑयलिंग करें और उसके बाद कॉम्बिंग करें और उसके बाद एक स्लीक ब्रेड बनाएं। तो चलिए फ्रेंड्स, देखते हैं कि मेरे हस्बैंड कैसे hair oiling करते हैं। ये फर्स्ट टाइम है कि वो hair oiling oiling कर रहे हैं। इससे पहले कभी भी उन्होंने बालों में, मेरे बालों में मतलब ऑयलिंग नहीं की है और ये फर्स्ट टाइम है। उन्हें नहीं आता hair oiling करना, लेकिन मैं उनकी थोड़ी थोड़ी हेल्प करती जाऊंगी साथ में hair oiling करने में।
तो फ्रेंड्स, काफ़ी टाइम के बाद मैं अपने बालों में किसी से hair oiling करवा रही हूँ, क्योंकि काफ़ी टाइम से मैं खुद ही अपने बालों में hair oiling करती थी, कॉम्बिंग करती थी, लेकिन आज काफ़ी टाइम के बाद मैं अपने हस्बैंड से hair oiling करवा रही हूँ। ये फ़र्स्ट टाइम है मेरे हस्बैंड मेरे बालों में hair oiling कर रहे हैं। तो काफ़ी अच्छा लग रहा है किसी से hair oiling करवाना। और यहाँ पे मैं बहुत heavy hair oiling नहीं करवा रही हूँ, मतलब थोड़ा थोड़ा ही मैं ऑयल लगवा रही हूँ। और पहले तो बालों की रूट्स पे hair oiling करेंगे अच्छे से, और ताकि बालों की रूट्स जो है ना उनमें hair oiling करना बहुत ज़रूरी होता है, ताकि जो आपका इससे एक तो ये होता है कि अगर हेयर hair oiling करते हैं और मसाज करते हैं तो उसका जो आप उसके बाद आपका जो ब्लड सर्कुलेशन है ना वो सही रहता है। और फ्रेंड्स, hair oiling करने से आपके बालों की जो ग्रोथ है वो भी अच्छी होती है। अगर आप बालों में hair oiling करते हैं तो आपका हेयर फॉल भी कम होगा। अगर बाल समय से पहले वाइट हो रहे हैं तो वो भी नहीं होते हैं। तो अभी फ्रेंड्स, बालों की रूट पे ना आ, मसाज हो चुकी है, ऑयलिंग हो चुकी है। तो अभी जो बालों की लेंथ है उस पर hair oiling करेंगे। तो बाल बालों की लेंथ पे ऑयलिंग करनी है अभी। तो फ्रेंड्स, बालों की लेंथ पे ऑयलिंग करना भी बहुत ज़रूरी है। इससे क्या होता है कि आपके जो टेंगल्स होते हैं ना, अगर आपके बाल ड्राई होते हैं तो टेंगल्स काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं, जिन्हें आप रिमूव करते हो तो आपके बाल काफ़ी ज़्यादा झड़ते हैं। तो इसीलिए आपको बालों की लेंथ में भी बहुत ज़रूरी है ऑयलिंग करना, जिससे आपके बाल मत बालों में टेंगल्स ना हो और आपके बाल जो है वो कम झड़ें। और इसके बाद अच्छे से मसाज करेंगे और मसाज करने के बाद टेंगल्स रिमूव करेंगे, कॉम्बिंग करेंगे और उसके बाद एक स्लीक ब्रेड बनाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा तो मैंने ऑयलिंग नहीं करवाई है हैवी, बस थोड़े थोड़े मतलब बाल वेट से हुए हैं, कुछ इस तरह से ऑयलिंग करवाई है। तो अभी ऑयलिंग हो चुकी है। तो अभी मैं इन्हें ना अपने वो टेंगल्स वगैरह मैं खुद से रिमूव कर लूँगी और कॉम्बिंग कर लूँगी और उसके बाद तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि अभी मैंने ना टेंगल्स वगैरह रिमूव करके कॉम्बिंग कर ली है और अभी मैंने मेरे हस्बैंड ब्रेड बनाएंगे क्योंकि उन्हें नहीं बनाना आता है, मतलब नहीं कभी ऐसे किया कुछ तो उन्हें नहीं आता है। तो जैसे भी है अच्छी या बुरी वो ब्रेड बनाएंगे। तो देखते हैं कि कैसे बनाते हैं।
तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं रियल वॉइस लेना चाह रही थी क्योंकि कमेंट जो मुझे रिक्वेस्ट आई थी उसमें लिखा था कि रियल वॉइस में आप वीडियो अपलोड करें, लेकिन म्यूज़िक चल रहा था जिस टाइम मैं वीडियो बना रही थी तो पास में म्यूज़िक चल रहा था, तो कॉपीराइट क्लेम की वजह से मैंने रियल वॉइस में वीडियो अपलोड नहीं की, मुझे वॉइस ओवर करना पड़ा इस वीडियो में। मैं कोशिश करूँगी कि नेक्स्ट वीडियो में रियल वॉइस में लेकर आऊँ hair oiling की। तो फ्रेंड्स, फर्स्ट टाइम ब्रेड बनाई है लेकिन अच्छी बनी है, hair oiling भी अच्छी हुई है और ब्रेड भी अच्छी बनी है, मुझे तो अच्छी लगी, मुझे पसंद आई। I hope आपको भी मेरी ये वीडियो hair oiling की और कॉम्बिंग की और ब्रेड बनाने की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरी hair oiling की वीडियो और भी देखना चाहते हैं तो मैंने पहले भी hair oiling की वीडियो अपलोड की हुई है, आप उन्हें भी जाके देख सकते हैं। I hope आपको पसंद आएंगी।